जैशंकर जी माराच, नमस्कार, अधाब, उमीद है कि आप सब अच्छे होंगे, यह मेरा पहला ब्लोग है, तो इसमें मैं शुरुआत करना साथा हूँ, जो एक दो दिन से मुद्धा चला हुआ है, अगर आप लोग देखते होंगे हिमाचल वाला, हिमाचल वाली, काफी पर में हैं, और हिमाचल वाला के साथ जो है, उनके काफी ब्लोग जा रखे हैं, इनका रिलेशन काफी उपर गया था, जिसके बाद, अभी कल जो हमने देखा, जो शिवानी जी ने वीडियो डाली, जिसमें उन्होंने सारा बताया कि रवी जी कैसे क्या करते थे, क्या सब प्ल क्योंकि देखें, आप लोगों ने भी देखता है, कि जो शिवानी जी ने कहा है, कि जैसे जब शुरुवात हुए, जब जो है, हिमाचल वाला ने ब्लोग डाला इनके साथ, कि मेरी दोस्त आई है, कोई अफरीका से, तो वो शिवानी जी ही थे, तो वो भी सब कुछ प्लै जादा उठाया जाए, और हम लोग यह हैं कि सब्सक्काइबर्स भी जादा आ जाएंगे, लोग फोलो करने लग पड़ेंगे, तो उसे एक तरह से कहानी की तरह बनाया जाए, तो यह सुनने में भी काफी हैरानी वाली बात है, कि जो रवी जी है, हिमाचल वाला परसित है नाम से, उनका अगर हम ब्लोग देखेंगे तो उसमें कहीं भी ऐसा नहीं लगता जो जो शिवानी जी ने बताया है, लेकिन जो प्रूफ शिवानी जी ने साथ में लगाए हैं, वो सब ये चीज बताते हैं, कि जो सच है, क्या जूट है, और एक और चीज बताना चाहँग कि ये दोनों कठे सोच रहे थे कि हम जो है, स्टार्ट करें वीडियोज को बनाना, ब्लोग करना, बट हुआ क्या कि उसके बाद, उसके बाद जो है, इनको टाइम नहीं मिला सीधा, इनोंने फिर क्या किया कि शिवानी जी, हमाचन वाला के साथ मिल गी, और इन दोनोंने व सोचा भी था कि कल जो है, उनका एक होगा, लेकिन आज जो हमने देखा, उसके बाद एक कुछ नहीं है, और इसके लिए जो है, शिवानी जी ने वीडियो में डाली, वीडियो में बताया कि कैसे उन्हें मारा जाता था, किस बहीवर से वो बात करते थे, क्योंकि देखे कु से बात करते करते बात कम हो गई, और एक बार तो शिवानी जी के मेसिजिस से पर्सनल, अरवी जी बात कर रहे थे, यूट्यूबर के साथ, तो वो चीज भी उन्होंने देखी, एकदम से जब इनको हाइप मिल गया, तो उन्होंने उस यूट्यूबर को ब्लोग कर दिया, आप लोग देख सकते हैं उसके वीडियो भी, उनको ब्लोग कर दिया, बट ये चो बात है, ये बताना चाहता हूँ, कि ब्लोग करने के बात, फिर भी उन्होंने मेसिज किया, लेकिन मेसिज का कोई रिप्लाई नी आया, सारा कुछ रवी जी कर दे थे, शिवानी जी नह कह कि देखे, आप लोग सब जानते हैं कि कौन कैसा है, कौन कैसा नहीं है, बट जो पर्दा होता है, पर्दे के आगे और पर्दे के पीछे क्या होता, ये किसी को पता नहीं होता, चाहे हमने एक पहलू सुना है, लेकिन एक पहलू के ही दो पन्ने निकलाए हैं, और दूसरा जो पहलू है उसका भी एक पन्ह भी नहीं निका नहीं अभी तक पैन उठाया गया पन्हा निकलाएं के लिए तो मैं यही कहूंगा कि आप लोग प्लीज और ऐसी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा वैल आइकन को दबाईएगा मैं आपका काफी शुक जब लो